यदि शमीकर निकाय 2x plus 3y is equal to 5 एवं 4x plus ky is equal to 10 के अनन्त हल हों तो k का मान क्या होगा हमें यहाँ शमीकर निकाय है 2x plus 3y is equal to 5 हम इसे ax plus by plus c is equal to 0 के रूप में कनवर्ट कर देते हैं तो यह हो जाएगा 2x plus 3y minus 5 is equal to 0 फिर दुसरा समीकर है 4x plus ky is equal to 10 इसे भी हम ax plus by plus c is equal to 0 के रूप में कनवर्ट कर देते हैं 4x plus ky minus 10 is equal to 0 अब चुकि इस समीकर निकाय का अनन्त हल है तो उसे स्थिती में क्या होगा इस समीकर निकाय में a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by c2 होगा हम इसे लिए a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by c2 हम इस पर मान पुट कर देंगे a1 का वैल्यू 2, a2 का वैल्यू 4, b1 का वैल्यू 3, b2 का वैल्यू K, c1 का वैल्यू माइनस 5, c2 का वैल्यू माइनस 10 अब यहां पर k का वैल्यू उप्राप करने के लिए हम या तो इस समीकर का सहरा लेते हैं या इस समीकर का सहरा लेते हैं इन दोनों में से किसी एक समीकर की जायता से हम k का मान बता देंगे क्रास मुल्टिप्लिकेशन करेंगे तो 2 into k is equal to kya हो जाएगा? 4 into 3, k is equal to kya हो जाएगा? 4 into 3 by 2, 2 से 2 times में cancel हो जाएगा तो k is equal to kya हो जाएगा? 2 into 3, 6 यानि कि k का वैल्यू जब 6 होगा, तब इस समीकर निकाय का अनन्थाल होगा थैक्स पूल वाचिंग जाएगा